मेरे प्यारे प्रदेशवासियों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि कल 6 मार्च को छत्तीसगढ़ सरकार का वर्ष 2023 का बजट पेश होने जा रहा है। साथियों, यह बजट छत्तीसगढ़ के भरोसे का बजट है। यह उस भरोसे का बजट है जिसने छत्तीसगढ़ को नवा छत्तीसगढ़ बनाने का संबल दिया। यह वही भरोसा है जो आपने हमारे घोषणा पत्र पर, हमारी कार्यशैली पर और हमारी सरकार की जन कल्याणकारी सोच पर जताया है। हमने सरकार बनते ही बापू के ग्राम स्वराज्य के संकल्प और न्याय की नीति को आकार देना शुरू कर दिया था। इस दौरान बीते वर्षों में आई चुनौतियों से आप सब परिचित हैं, चाहे वह कोरोना जैसी वैश्विक आपदा की चुनौती हो या अन्य चुनौतियां जिन्हें आप सब समझते हैं। लेकिन मुझे यह कहते हुए गर्व है कि इन सभी चुनौतियों को चीरते हुए हम बाहर निकले हैं और इस समय सबसे अच्छे आर्थिक प्रबंधन वाले प्रदेशों में से एक हैं। यह आपके ही भरोसे का परिणाम है कि देश भर में मंदी होने के बाद भी छत्तीसगढ़ के बाज़ारों में रौनक है। सबसे कम बेरोजगारी दर छत्तीसगढ़ में है। देश भर में धान खरीदी के रिकॉर्ड भी छत्तीसगढ़ ने तोड़ा है। आदिवासियों के लिए नई योजना पहुंची है। साथ ही स्वास्थ्य शिक्षा का छत्तीसगढ़ मॉडल देश की सरकारें अपना रही है। आज मैं आपसे एक और बात कहना चाहता हूं। छत्तीसगढ़ के नाम से लोगों को सिर्फ नक्सली हिंसा याद आती थी। जरा सोचिए, पर्यटकों के दिमाग में प्रश्न चिन्ह क्यों आते थे? आज समय बदला है। छत्तीसगढ़ में रोड सेफ्टी जैसे दो बड़े सीजन क्रिकेट मैच हो चुके हैं। पहली बार अंतर्राष्ट्रीय मैच ने हम सब का गौरव बढ़ाया। सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग भी अभी हाल में ही संपन्न हुआ है। अचानक से इतना कुछ बदल गया है कि देश के लोग छत्तीसगढ़ आने को उत्सुक हैं। आप देख रहे होंगे कि प्रदेश में लगातार बॉलीवुड कलाकार फिल्म और वेब सीरीज की शूटिंग के लिए आ रहे हैं। पर्यटकों की संख्या में शानदार वृद्धि हुई है। यह सब जन भागीदारी से ही संभव हो सका है। हमारा राज्य अब देश को रास्ता दिखा रहा है। लोगों का नज़रिया बदला है। साथियों, अब कल मैं जो छत्तीसगढ़ के भरोसे का बजट प्रस्तुत करने जा रहा हूं, वह हमारे प्रदेश के सपनों को नई हकीकत देने वाला बजट होगा, जो आसमान में नहीं ज़मीन पर बात करेगा। इस अवसर पर मैं आप सबको भरोसा बनाए रखने के लिए धन्यवाद देता हूं। साथ ही यह जिम्मेदारी भी आप सबके कंधों पर रखना चाहूँगा कि छत्तीसगढ़ को नकारात्मकता से भर देने वालों को पहचानिए और नवा छत्तीसगढ़ की इस यात्रा को सब लोग मिलकर रफ्तार दीजिए। जोहार।